हरियाणा में हुई हिंसक घटनाओं पर बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर गोविंदा ने तोड़ी चुप्पी, बवाल मचा तो बयान वापस ले लिया। पूरा मामला क्या है बताएँगे इस वीडियो में। हरियाणा के गुरुग्राम में भीड़ ने मुसलमानों की दुकानों को निशाना बनाया, तोड़फोड़ की, सामान लूट कर ले गए। इस पर गोविंदा ने जो कहा है उससे अंधभक्तों के खेमों में बवाल मच गया है। हरियाणा के कई हिस्सों में तनाव का माहौल है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ इलाकों से लोगों ने पलायन कर लिया है। पत्रकारों को धमकाया जा रहा है। ये सब धार्मिक यात्रा निकालने के बाद शुरू हुआ, जिसमें कई हिंदूवादी नेताओं के नाम आ रहे हैं। इस बीच बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता गोविंदा ने भी दंगाइयों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। गोविंदा ने गुरुग्राम हिंसक घटनाओं पर जो कहा, उससे बीजेपी IT cell और अंधभक्तों की भारी फजीहत हो रही है। दरअसल गोविंदा ने एक शख्स के पोस्ट को शेयर करते हुए कहा कि हम ये कहाँ आ गए हैं। उन लोगों को शर्म आनी चाहिए जो खुद को हिंदू कहते हैं और इस तरह की घटनाओं को अंजाम देते हैं। अमन और शांति बनाए, हम डेमोक्रेसी है, ऑटोक्रेसी नहीं। गोविंदा के इस पोस्ट के बाद अंधभक्त और बीजेपी IT cell के लोग इतना भड़क गए मानो उनकी संपत्ति चली गई हो। अंधभक्तों की फौज ने जब एक्टर का ये बयान देखा तो उन पर टूट पड़े, भद्दी भद्दी गालियाँ और धमकियाँ देने लगे। ये देखकर गोविंदा ने अपना बयान वापस ले लिया, यानी ट्वीट डिलीट कर दिया है। आपको बता दें, गोविंदा कई मौकों पर बीजेपी की गलत नीतियों के खिलाफ बेबाकी से अपना पक्ष रखते हैं। यही बात अंधभक्तों को नागवार गुजरती है। गोविंदा के इस बयान का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए जनता ने क्या कुछ कहा, आइए बताते हैं। एक शख्स ने ट्वीट करके लिखा, ये है Bollywood Actor Govinda. इन्होंने अपनी फ़िल्मों के ज़रिए हम सभी का मनोरंजन किया है। आज इन्होंने हरियाणा के नूंह में चल रही हिंसा के खिलाफ न्यू इंडिया पर अपनी निराशा ज़ाहिर की। इन्होंने सभी से शांति बनाए रखने को कहा। इन्होंने नरेंद्र मोदी पर कटाक्ष किया कि वो निरंकुशता नहीं, लोकतंत्र का पालन करे। लेकिन राइट विंग ने उन्हें गालियाँ देनी शुरू कर दी और उन्हें अपना ट्वीट डिलीट करना पड़ा। आज गोविंदा को उनका गाना it happens only in India ज़रूर याद आ रहा होगा। एक यूज़र ने लिखा, गोविंदा ने ट्वीट कर हरियाणा में हिंसा की निंदा की। राइट विंग द्वारा उनके साथ बहुत दुर्व्यवहार किया गया। उन्होंने अब अपना अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया है। फ़िल्मों में तो गुंडों से लड़ सकते हैं, लेकिन असल में नहीं। अपने नायकों को बुद्धिमानी से चुने। एक ने लिखा, अगर आपका नाम जी से शुरू होता है तो गोविंदा की तरह बनिए, गोदी की तरह नहीं। एक और शख्स ने गोविंदा के बयान पर कहा, गोविंदा ने बीजेपी शासन के खिलाफ ट्वीट कर कड़े सवाल पूछे। मैंने सोचा चलो कम से कम हमारे पास बॉलीवुड से कोई तो है जिसके पास रीढ़ है, लेकिन मुझे आश्चर्य हुआ जब इन्होंने अपना ट्वीट डिलीट कर दिया। इससे पता चलता है कि बॉलीवुड सेलिब्रिटीज कितने डरे हुए हैं। आप इस पूरे मुद्दे पर क्या सोचते हैं, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहें।